Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Polity का काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक। टॉपिक का नाम है Constitutional Amendments, यानी कि संविधान संशोधन। तो इस वीडियो में हम कवर करेंगे 100 plus MCQs related to amendments. और रिसेंटली हमने आपके साथ शेयर किया हुआ है आर्टिकल्स का वीडियो, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अमेंडमेंट्स और आर्टिकल Polity से काफ़ी इंपॉर्टेंट पोर्शन होते हैं, तो अगर आपने अभी तक वो वीडियो देखा नहीं है उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा। और इस वीडियो में हम अमेंडमेंट से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं प्रीवियस ईयर वाले और अपकमिंग exams के लिए इंपॉर्टेंट, उनको डिस्कस कर लेंगे। तो यहाँ पे सारे क्वेश्चंस फ्रेंड्स मैंने सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। तो चलिए डिस्कस करते हैं पहले कि अमेंडमेंट होता क्या है, उसके बाद MCQs की तरफ बढ़ेंगे। तो देखिए, पहला पॉइंट है constitutional amendment, the process of making changes in the fundamental law of country, that is the constitution is called constitutional amendment. तो यहाँ पे देश के जो मौलिक कानून है, यानी कि संविधान में बदलाव करने की जो प्रक्रिया होती है, उसे हम संवैधानिक संशोधन कहते हैं। तो ये जो लॉज हैं इन्हें क्यों चेंज किया जाता है? देखिए, the purpose of amending the constitution of India is to further strengthen the fundamental law और supreme law of the country through changes. तो इसका उद्देश्य होता है फ्रेंड्स कि जो देश के मौलिक कानून हैं या फिर सर्वोच्च कानून है, उनके बदलावों के माध्यम से उसे और भी मजबूत करना। तो I hope आपको ये क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, the amendment process prescribed for amending the constitution of India is neither as flexible as the Britain nor as rigid as the United State, but is a synthesis of both. तो किसी लॉ को जब चेंज किया जाना होता है उसके लिए अमेंडमेंट प्रोसेस करना होता है। तो अमेंडमेंट जो है फ्रेंड्स हमारे इंडिया के अंदर ना करना इतना ईजी नहीं है जिस तरीके से ब्रिटेन में। ब्रिटेन में जो है अमेंडमेंट काफ़ी ईजिली यानी कि फ्लेक्सिबल तरीके से किया जा सकता है। और यूनाइटेड स्टेट की बात की जाए तो वहाँ पे काफ़ी रिजिड यहाँ पे रूल्स होते हैं अमेंडमेंट करने के, बट इंडिया में ना इतना फ्लेक्सिबल है और ना ही इतना रिजिड है। ओके, तो ये पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका अगला point, under article 368 part 20 of Indian constitution, parliament can amend it and its procedure. तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 368 जो कि आता है अंडर पार्ट 20, इसमें बताया गया है कि पार्लियामेंट जो है ये अमेंड कर सकती है किसी भी लॉज को। तो आपको ये पार्ट और आर्टिकल दोनों याद रखना है। Next point, furthermore parliament can not amend the provision that form the basic structure of constitution as ruled by Supreme Court in the Kesavananda Bharati case 1973। तो इसके अलावा संसद उन प्रावधानों में संशोधन नहीं कर सकती जो संविधान की मूल संरचना का निर्माण करते हैं, जैसे कि केशवानंद भारती मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए फ्रेंड्स। अब आता है आपका MCQ। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। 100 प्लस क्वेश्चन हम यहाँ पे आपको यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन देखिए, under which constitutional amendment 1/3 of the total seat in Lok Sabha, state assembly and legislative assembly of national capital territory of Delhi will be reserved for women for 15 years. तो यहाँ पे कौन सा ऐसा संविधान संशोधन है जिसके तहत ये बताया गया है कि लोकसभा, राज्यसभा और इसके साथ यहाँ पे राज्य विधानसभा, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की विधानसभा में कुल सीटों की जो एक तिहाई सीट है वो महिलाओं के लिए 15 साल के लिए आरक्षित रहेंगी। तो ये बताया गया है फ्रेंड्स 106 Constitutional Amendment Act 2023 में। देखिए बात करें इसके बारे में तो जो कॉन्स्टिट्यूशन का 106 अमेंडमेंट एक्ट है 2023 में आया, was assent by President Draupadi Murmu on September 28, 2023. Under this act, one third of the total seats in the Lok Sabha, State Assembly and Legislative Assembly of NCT will be reserved for women for 15 years. The period of reservation can be further extended by the Parliament. तो देखिए इस अमेंडमेंट के तहत ये बताया गया है कि जो वन थर्ड सीट्स होते हैं लोकसभा में, स्टेट असेंबली में और लेजिस्लेटिव असेंबली में, ये जो है ये रिजर्व्ड होते हैं फॉर वुमेन। और कितने साल के लिए लॉक इन पीरियड देखिए 15 ईयर्स यहाँ पे ये रिजर्व्ड होते हैं और इसको पार्लियामेंट के थ्रू और भी एक्सटेंड किया जा सकता है। तो ये अप्रूवल किसने दिया था इस अमेंडमेंट की? तो इस अमेंडमेंट को अप्रूव किया गया बाय प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे है, which of the following amendment act is is the considered as mini constitution. तो इनमें से कौन सा ऐसा संशोधन अधिनियम है जिसे मिनी संविधान कहा जाता है? ये कहा जाता है फ्रेंड्स, इनमें से राइट आंसर हो जाएगा forty second constitution amendment act 1976। Very important question, इसको आप स्टार मार्क कर लीजिए। Next, in which constitutional act of India the voting age was reduced from 21 to thirty eighteen. तो देखिए पहले जो वोटिंग एज थी वो 21 थी, अब इसको घटा के 18 कर दिया गया है। आपको बताना है ये वोटिंग एज जो है ये किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से किया गया है? तो फ्रेंड्स ये किया गया है through sixty first constitutional amendment act 1989। Option number D right answer है यहाँ पे। Next, under which constitutional amendment act was Delhi national capital region formed? तो यहाँ पे फ्रेंड्स दिल्ली एनसीआर को फॉर्म किया गया है by sixty ninth constitutional amendment act 1991। Next रहेगा, in which constitutional amendment the words secular, socialist, integrity were added to preamble of constitution. Again very important, इसको भी स्टार मार्क कर लीजिए फ्रेंड्स। प्रियम्बल में जो हम देखते हैं यहाँ पे secular word, socialist word, integrity word, इनको किस अमेंडमेंट से डाला गया है? इसको डाला गया है फ्रेंड्स थ्रू, राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे forty second constitutional amendment 1976। अगला question, in which constitutional amendment 10 fundamental duties were added for Indian citizen. तो जैसे कि आप जानते हैं टोटल फंडामेंटल ड्यूटीज़ कितनी हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, तो ये टोटल 10 है। ओके, और इसको इंक्लूड किया गया है तो देखिए फ्रेंड्स, टोटल एक्चुअली 11 है, जो 10 है एक साथ ऐड किए गए थे। ओके, तो यहाँ पे जो ये 10 फंडामेंटल ड्यूटीज़ को ऐड किया गया था, इनको ऐड किया गया था इनमें through again forty second constitutional amendment act 1976। तो इसे जो सेक्युलर, सोशलिस्ट और इंटीग्रिटी वर्ड है प्रेम्बल में ऐड किया गया और इन फंडामेंटल ड्यूटीज़ को भी इस अमेंडमेंट से ही इंक्लूड किया गया था। अगला question, in which constitutional amendment the retirement age of high court जजेस was increased from 60 to 62 years. तो यहाँ पे जो हाई कोर्ट के जज हैं उनकी पहले रिटायरमेंट की एज जो है ये होती थी 60, अब इसको 62 किया गया है और ये किया गया है थ्रू फिफ्टींथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1963। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट देखिए, by which constitutional amendment act the tenure of Lok Sabha was reduced from 6 year to 5 year. Very important question. देखिए जो यहाँ पे लोकसभा है ना, इसका टेन्योर पहले 6 ईयर हुआ करता था, इसको अब चेंज करके 5 ईयर किया गया है। तो ये जो है ये किया गया है through forty fourth constitutional amendment act 1978। अगला, in which year was the constitution of India amended for the first time. तो भारत के संविधान में पहली बार किस वर्ष संशोधन किया गया था? ये किया गया था 1951 में। फ्रेंड्स, आपका अगला question, by which constitutional amendment a new article 334A has been added to the indian constitution. तो आर्टिकल 334A को हमारे indian constitution में डाला गया है थ्रू 106 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2023। अगला, which special provision of indian constitution has been taken from constitution of South Africa. तो देखिए जो अमेंडमेंट का प्रोसेस है ना फ्रेंड्स, ये किस कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है? इसको साउथ अफ्रीका के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। Next, under the provision of which article the indian constitution can be amended. तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया फ्रेंड्स वीडियो के स्टार्टिंग में, जो अमेंडमेंट की प्रोसेस है, है ना, संशोधन का जो प्रोसेस है, ये दिया गया है under article 368। Next, in which constitutional amendment the minimum age for voting has been reduced from 21 to 18। Already हमने इसको डिस्कस कर लिया है फ्रेंड्स, वोटिंग एज को कम किया गया है सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1989 से। अगला, in which part of indian constitution parliament was given the power to amend the constitution and its provision. Very very important. अब आपको पार्ट पूछ रहा है, अभी थोड़ी देर पहले आर्टिकल हमने डिस्कस किया, आर्टिकल 368 में बताया गया है और पार्ट कौन सा है, ये पार्ट 20 के अंडर में आता है। नेक्स्ट रहेगा, by which constitutional amendment act the number of fundamental rights of freedom was reduced from 7 to 6। तो इनमें से किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा स्वतंत्रता के मौलिक अधिकारों की संख्या 7 से घटाकर 6 की गई है? तो ये किया गया है थ्रू, राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे option number B, forty fourth constitutional amendment 1978। Next, in which constitutional amendment the maximum number of member of Lok Sabha was fixed at 545। तो यहाँ पे जो आप जानते हैं फ्रेंड्स कि लोकसभा के जो सदस्य होते हैं उनकी संख्या 545 होती है, राइट। तो ये भी जो है ये डिसाइड किया गया, यानी कि maximum number of, uh, Lok Sabha members, right. तो ये भी जो है अमेंड किया गया है, तो इसको अमेंडमेंट किया गया है friends through thirty first constitutional amendment 1973। Option number C right answer है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, in which constitutional amendment tenure of Lok Sabha and legislative assembly was increased by 1 year to 6 years. तो थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया फ्रेंड्स कि जो लोकसभा की टेन्योर होती है ये पहले 6 ईयर हुआ करती थी, इसको 5 ईयर किया गया है। ओके, तो ये हमने अमेंडमेंट डिस्कस किया है। यहाँ पे जब इससे पहले ये एक्सटेंड किया गया था, यानी जब ये पहले 5 ईयर था इसको 6 ईयर किया गया था, तो ये किसके थ्रू किया गया था? ये किया गया था इनमें से forty second constitutional amendment act 1976 से। लेटर ऑन इसको फिर क्या किया गया, अगेन रिड्यूस किया गया। Next, by which constitutional amendment Arunachal Pradesh has been granted status of full state. तो यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का जो दर्जा है ये प्रदान किया गया है किस संविधान संशोधन से? Right answer option number D, fifty fifth constitutional amendment 1986। Next, in which constitutional amendment Delhi has been named as national capital territory of Delhi. तो इनमें से कौन सा ऐसा संविधान संशोधन है जिसके तहत दिल्ली का नाम राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र दिल्ली किया गया है? ये किया गया है through sixty ninth constitutional amendment act 1991। Next, by which constitutional amendment Bodo, Dogri, Maithili, Santhali language have been added to eighth schedule of constitution. तो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके एट्थ शेड्यूल में इन लैंग्वेजेस को ऐड किया गया है और ये ऐड किया गया है इनमें से ninety second constitutional amendment act 2003 से। अगला क्वेश्चन आपको बताना है gst यानी कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स जो है ये कौन से अमेंडमेंट से रिलेटेड है। वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में देखा जाता है और gst से जो अमेंडमेंट रिलेटेड है ना ये है one hundred first amendment act 2016। आगे बढ़ेंगे, by which constitutional amendment was it provided that it is not necessary to call a joint meeting of both houses of parliament for election of vice president. तो इनमें से कौन सा ऐसा संशोधन है जिसमें बताया गया है कि उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाना आवश्यक नहीं है। और ये जो है फ्रेंड्स ये बताया गया है थ्रू इलेवेंथ अमेंडमेंट 1961। अगला question, by which constitutional amendment has provision been made to provide free and compulsory education to children aged between 6 to 14 years. तो 6 से लेके 14 ईयर्स के जो बच्चे होते हैं उनको फ्री यानी free and compulsory education provide किया जाना चाहिए। ये जो है प्रोविज़न ये दिया गया है अंडर एट्टी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट 2002। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन है कि कौन सा अमेंडमेंट बताता है यहाँ पे कि जो अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं उन्हें कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया है। राइट आंसर हो जाएगा option number D, one hundred second amendment act 2018। Friends आपका अगला question, by which constitutional amendment Goa, Daman and Diu were merged into Indian Union. तो यहाँ पे गोवा और दमन और दीव को भारत संघ में कब मिलाया गया है, किस अमेंडमेंट से मिलाया गया है? इसको यहाँ पे मिलाया गया है थ्रू ट्वेल्थ अमेंडमेंट 1962। आपका अगला question, by which constitutional amendment has 4 year old land boundary agreement between India and Bangladesh has been implemented.
Right answer option number B, hundred amendment act 2015। Next, where can be initiative to amend indian constitution be started? तो यहाँ पे भारतीय संविधान में संशोधन की पहल कहाँ से शुरू की जा सकती है? इसको कोई भी हाउस ऑफ पार्लियामेंट से शुरू की जा सकती है। Next, by whom was the ninth schedule amended in the indian constitution? तो भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची किसके द्वारा परिवर्धित की हुई है? करेक्ट आंसर इसका है फ्रेंड्स फाइव फर्स्ट अमेंडमेंट 1951। देखिए बात करें इसके बारे में, the ninth schedule contains a list of central and state laws which can not be challenged before the court. तो जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया, जो नौवां शेड्यूल है इसको अमेंड किया गया है थ्रू फर्स्ट अमेंडमेंट। और फ्रेंड्स जो नाइन्थ शेड्यूल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, इसमें सेंट्रल और स्टेट से रिलेटेड ऐसे लॉज हैं जिसको जो है कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। Under this power were given to states to make special provision for advancement of socially and economically backward classes. तो इसमें इस नाइन्थ शेड्यूल में जो है क्या दिया गया है, सामाजिक तथा आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों को उन्नति के लिए विशेष उपबंध बनाने हेतु राज्यों को शक्तियाँ दी गई हैं। आपका अगला question, by which amendment has the ban on defection of elected members of any party in the assembly been imposed? तो विधानसभा में किसी दल में निर्वाचित सदस्यों के दल बदल पर प्रतिबंध किस संविधान संशोधन द्वारा लगाया गया है? ये लगाया गया है फ्रेंड्स बाई फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1985। अगला, who can amend the fundamental rights of citizens in India? तो भारत में नागरिकों के मौलिक अधिकार में संशोधन कौन कर सकता है? इसको सिर्फ पार्लियामेंट कर सकता है। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और आगे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ हमारे पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में। ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर आपको Ravi Sir की जीके एंड Current Affairs की पीडीएफ हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएंगी। तो आप इस वेबसाइट से जाके इनको बाय कर सकते हैं। और हाल ही में आपके लिए लास्ट फोर मंथ्स का Current Affairs भी लॉन्च किया गया है, मंथली Current Affairs. तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको जो है ना टॉपिक वाइज हर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे related to last four months Current Affairs. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पीडीएफ है ये, अगर आप इन्हें बाय करना चाहते हैं इस वेबसाइट से जाके बाय कर सकते हैं, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, by which constitutional amendment Berubari Khulna area was given to Pakistan by making necessary changes in first schedule? तो इनमें से किस संविधान संशोधन द्वारा प्रथम अनुसूची में आवश्यक परिवर्तन करके बेरूबाड़ी खुलाना खुलना क्षेत्र पाकिस्तान को दे दिया गया था? Correct answer option number A हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे, ninth amendment 1960। Next, by which amendment maximum number of member of Lok Sabha is fixed at 520? Correct answer seventh amendment 1956। अगला, by which amendment has right to property been removed from list of fundamental right and given the status of legal right? Again very important friends, right to property पहले जो है ना ये एक फंडामेंटल राइट हुआ करती थी, बट इसको हटा के लीगल राइट बना दिया गया है, ओके। और ये किया गया है थ्रू फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट 1978।
अगला, in how many ways constitution can be amended. तो यहाँ पे संविधान संशोधन कितने प्रकार से किया जा सकता है? इसको तीन प्रकार से किया जा सकता है। कैसे कैसे डिस्कस कर लेते हैं। एक तो होता है फ्रेंड्स सिंपल मेजॉरिटी से, एक होता है स्पेशल मेजॉरिटी से और एक होता है special majority and ratification by states. Next, in which amendment has parliament Panchayati Raj system been given constitutional status. तो पंचायती राज से रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में फ्रेंड्स बहुत बार देखे गए हैं। आपको बताना है किस संविधान संशोधन में पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया है। Correct answer seventy third amendment 1992। तो यहाँ पे देखिए राजस्थान पहला ऐसा स्टेट था जिसे पंचायती राज यहाँ पे स्टैब्लिश किया गया था कब? 1959 में। आगे बढ़ेंगे, according to which amendment the fundamental rights can be amended to give effect to the directive principle. तो किस संविधान संशोधन के अनुसार नीति निर्देशक तत्वों को प्रभावी करने के लिए मूल अधिकारों में संशोधन किया जा सकता है? Correct answer forty second amendment 1976। आपका अगला question, in which case has Supreme Court held the parliament can not change the basic structure by amending the constitution. Very important. तो किस वाद में सुप्रीम कोर्ट ने अभी निर्धारित किया है कि संसद संविधान में संशोधन कर मूल ढांचे को परिवर्तित नहीं कर सकता? तो ये बताया गया है फ्रेंड्स केशवानंद भारती केस 1973 में। अगला रहेगा question, by which amendment under article 352 emergency can be imposed in entire country और इन सम पार्ट ऑफ कंट्री। तो देखिए आर्टिकल 352 के अकॉर्डिंग कौन सा ऐसा अमेंडमेंट किया गया है जिसमें बताया गया है कि जो इमरजेंसी है इसको पूरे कंट्री में या फिर सम पार्ट ऑफ कंट्री में लागू करा जा सकता है। तो ये बताया गया है फ्रेंड्स फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में। Next, by which constitutional amendment have fundamental duties been added to constitution. तो फंडामेंटल ड्यूटी को ऐड किया गया है थ्रू फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है। Next, by which constitutional amendment was state of Meghalaya separated from Assam. तो असम एंड मेघालय को सेपरेट किया गया किस अमेंडमेंट से? राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे option number C, twenty second constitutional amendment 1969। अगला, in which constitutional amendment there will be no change in the number of seat in Lok Sabha and legislative assembly till 2026। तो किस संविधान संशोधन में लोकसभा एवं विधानसभाओं की सीट की संख्या में सन 2026 तक कोई परिवर्तन नहीं करने की व्यवस्था की गई है? ये किया गया है through eighty fourth amendment 2001। Next, by which amendment president's power to veto the bill to amend the constitution taken by substituting the words must give consent. तो क्वेश्चन देखिए, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, संविधान संशोधन करने के विधेयक को वीटो करने की राष्ट्रपति की शक्ति सहमति देनी होगी शब्द से स्थापन स्थानापन्न करके किस संशोधन द्वारा छीन ली गई है? तो ये किया गया है फ्रेंड्स इनमें से Twenty fourth amendment 1971 से। आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पे रहता है, in which constitutional amendment Sikkim was added to Indian Union as twenty second A state. तो सिक्किम जो है फ्रेंड्स हमारे इंडिया का ट्वेंटी सेकेंड स्टेट बना है through which amendment? Right answer thirty six constitutional amendment 1975। अगला question, by which amendment emergency can now be imposed not on the basis of internal disturbance but only on the basis of armed rebellion. Question है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा अब आपातकाल आंतरिक अशांति के आधार पर नहीं बल्कि सशस्त्र विद्रोह के आधार पर लगाया जा सकता है। Right answer option number C, forty fourth amendment 1978। Next question, in which constitutional amendment a new part 9 and 11 schedule have been added to constitution. तो पार्ट 9 और 11 शेड्यूल को ऐड किया गया है हमारे indian constitution में through seventy third constitutional amendment 1992। आपका अगला question, in which constitutional amendment has the facility of reservation in promotion of scheduled caste, scheduled tribe employees in government job has been provided. Again star mark करिए, इनमें से कौन सा संशोधन में सरकारी नौकरियों में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के कर्मचारियों को पदोन्नति में आरक्षण की सुविधा की गई है? ये किया गया है इनमें से। राइट आंसर है फ्रेंड्स एटी फिफ्थ अमेंडमेंट और सेवेंटी सेवेंथ अमेंडमेंट, तो सूटेबल बोथ इसका राइट आंसर है। Next, which constitution amendment act was approved by President Ramnath Kovind on August 18 2021? तो इनमें से कौन सा अमेंडमेंट जो है ना इसको अप्रूव किया गया है बाय प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद? तो इन्होंने अप्रूव किया था वन हंड्रेड फिफ्थ अमेंडमेंट को। तो फ्रेंड्स देखिए इसके बारे में बात करते हैं, वन हंड्रेड फिफ्थ अमेंडमेंट है क्या? तो वन हंड्रेड फिफ्थ अमेंडमेंट के तहत क्या होता है, इसे अप्रूव किया है रामनाथ कोविंद जी ने, कब? अगस्त 18 2021 को। इसमें बताया क्या गया है, this empowers states to identify and specify socially and back, educationally backward classes. तो ये राज्यों को सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्ग की पहचान करने और निर्दिष्ट करने का अधिकार देता है। आपका अगला question, by which constitutional amendment has National Commission for Scheduled Tribes been constituted? तो किस संविधान संशोधन द्वारा अनुसूचित जनजाति के लिए राष्ट्रीय आयोग का गठन किया गया है? यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स एटी नाइन्थ अमेंडमेंट 2003। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, what is ninety ninth constitutional amendment related to? तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो नाइन्टी नाइन्थ अमेंडमेंट है ये बताता है formation of National Judicial Appointment Commission. आगे बढ़ेंगे, by which constitutional amendment the reservation of scheduled caste, scheduled tribe and Anglo Indian community was extended for ten year. तो इनमें से कौन सा संशोधन जिसके द्वारा अनुसूचित जाति यानी कि एस सी, एस टी और जो एंग्लो इंडियन होते हैं कम्युनिटी, उनका दस वर्षों के लिए आरक्षण बढ़ाया गया है, ये किया गया है through friends eighth constitutional amendment 1960। अगला, in which constitutional amendment Sindhi language was added to eighth schedule of the original constitution. तो हमारा जो मूल संविधान था उसकी आठवीं अनुसूची में यहाँ पे सिंधी भाषा को जोड़ा गया था, किस संविधान संशोधन से? करेक्ट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट 1967।
अगला question, in which amendment Pondicherry was added to the first schedule as union territory. तो पौंडीचेरी को as a union territory first schedule में बताया गया है और ये ऐड किया गया था through fourteenth amendment 1962। Next, the forty second Constitutional Amendment Act was prepared on the basis of report of which of the following committee? Right answer Swaran Singh committee. आपका अगला question, in which constitutional amendment parliament was given the power to amend any provision of constitution including fundamental right. तो इनमें से किस संशोधन में संसद को मूल अधिकारों सहित संविधान के किसी भी उपबंध में संशोधन करने की शक्ति प्रदान की गई है? ये दिया गया है फ्रेंड्स ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट 1971 में। चलिए आगे बढ़ते हैं और आपका अगला क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे, by which constitutional amendment were some new elements added to the directive principle? Correct answer forty second amendment 1976। Next रहेगा, by which amendment has Mizoram been granted the status of full state. तो मिजोरम को फुल स्टेटस, फुल स्टेट का जो स्टेटस है ये दिया गया है फिफ्टी थर्ड अमेंडमेंट 1986 से। अगला question, in which constitutional amendment Konkani, Manipuri and Nepali language have been included in eighth schedule of constitution. तो यहाँ पे कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली लैंग्वेज को एट्थ शेड्यूल में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के ऐड किया गया है थ्रू सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट 1992। अगला रहेगा, by what type of majority can parliament make changes in name of state. तो संसद राज्यों के नामों में किस प्रकार के बहुमत द्वारा परिवर्तन कर सकती है? इसको सिंपल मेजॉरिटी से किया जा सकता है। तो हमने डिस्कस किया है फ्रेंड्स कि जो अमेंडमेंट का प्रोसेस है ये थ्री टाइप से किया जाता है, तो उनमें से एक है सिंपल मेजॉरिटी, इससे ही जो नेम्स है ये चेंज किए जाते हैं। अगला, how much majority is required for constitutional amendment to create a new state? Right answer हो जाएगा ऑर्डिनरी। अगला, from which year did the right to education proposed by amendment came into force? तो संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावित शिक्षा का अधिकार किस वर्ष से लागू हुआ था? इसको 2010 से लागू किया गया। आपका अगला question, in which constitutional amendment the constitutional amendment made by the parliament was barred from being challenged in the court? Correct answer हो जाएगा यहाँ पे second option number B, forty second amendment 1976। चलिए आगे बढ़ेंगे। By which amendment arrangement have been made for collection of service tax by central government and its distribution among central and state governments. तो किस संविधान संशोधन द्वारा केंद्र सरकार द्वारा सेवा कर की वसूली एवं उसका केंद्र तथा राज्य सरकारों में वितरण की व्यवस्था की गई है? ये किया गया है फ्रेंड्स एटी एट्थ अमेंडमेंट 2003 में। नेक्स्ट रहेगा, by which amendment has Bodoland territorial district been included in Assam assembly? Right answer nineteenth amendment 2003। अगले क्वेश्चन को देखिए, by which amendment the land reform laws passed by state have been taken out of jurisdiction of court by placing them in ninth schedule? Right answer होगा फर्स्ट अमेंडमेंट 1951। आपका अगला क्वेश्चन रहता है फ्रेंड्स यहाँ पे, by which constitutional amendment was the system of representation in the Lok Sabha changed? तो इनमें से कौन सा संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा में प्रतिनिधित्व की व्यवस्था में परिवर्तन किया गया था? तो इसका परिवर्तन किया गया है फ्रेंड्स इनमें से Through second amendment 1952। आगे बढ़ेंगे, विच अमेंडमेंट आपको बताना है कौन सा अमेंडमेंट से the division of state into 4 classes was abolished and they were divided into 14 state and 6 union territories. तो राज्यों का 4 वर्गों में विभाजन समाप्त कर उन्हें 14 राज्य और 6 केंद्र शासित क्षेत्रों में विभक्त किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया है? इसे किया गया है सेवेंथ अमेंडमेंट 1956 से। नेक्स्ट रहेगा which by which amendment was it decided that number of member of legislative council of state will not exceed 1/3 of the total member of legislative assembly. तो ये प्रोविज़न फ्रेंड्स जो है ना दिया गया है सेवेंथ Constitutional Amendment 1956 में। अगला question, by which constitutional amendment was Dadra and Nagar Haveli included in Indian Union and given the status of union territory. तो दादरा एंड नागर हवेली को यहाँ पे जो है इंडियन यूनियन में इंक्लूड किया गया और यूनियन टेरिटरी का दर्जा दिया गया है थ्रू टेंथ अमेंडमेंट 1961। अगला क्वेश्चन है, under which amendment the Indian constitution 27% of given to the OBC for admission in educational institution. तो ओबीसी को 27% का जो रिजर्वेशन दिया गया है for the admissions in educational institution, ये किया गया है थ्रू नाइन्टी थर्ड अमेंडमेंट 2005। ओके, तो आई होप आपको ये क्लियर है। फ्रेंड्स देख रहे हैं यहाँ पे हर एक क्वेश्चन जो है ना आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हर एक क्वेश्चन जो है आपके प्रीवियस एग्जाम को देख करके और अपकमिंग कौन से क्वेश्चंस आ सकते हैं उनको देख करके बनाया गया है। तो अगर आपको वीडियो की क्वालिटी और हमारे एफर्ट्स अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे और भी कंटेंट आपको हमारे चैनल में मिलते रहेंगे जहाँ पे आप एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस जो है ना सब यहाँ पे आपके लिए कवर होते रहेंगे, राइट। चलिए अगला question, after the amendment in Indian constitution by parliament on August 14 2007, what is the number of caste in the list of scheduled caste? तो फ्रेंड्स ये हैं 1206। अगला, which one of the following amendment states that total number of minister in cabinet shall not exceed 15% of total number of member of Lok Sabha including prime minister? तो इनमें से कौन सा संशोधन ये बताता है कि मंत्रिमंडल में कुल मंत्रियों की जो संख्या होगी ना, ये प्रधानमंत्री को सम्मिलित करते हुए लोकसभा के कुल सदस्यों की संख्या के 15% से अधिक नहीं होगी। और ये प्रोविज़न दिया गया है फ्रेंड्स नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट 2003 में। अगला, under which of the following constitutional amendment act 4 languages were added to 8 schedule for constitution of India increasing their number to 22। तो पहले 18 लैंग्वेजेस थे, इनमें से 4 और ऐड किए गए हैं। तो ये जो 4 ऐड किए गए हैं 8 शेड्यूल में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लैंग्वेजेस, ये किस अमेंडमेंट से किए गए? ये किए गए हैं नाइन्टी सेकेंड Constitutional Amendment 2003 से। अगला, by which amendment of Indian constitution has it been clearly provided that president of India is bound to follow the advice of council of minister? तो इनमें से कौन सा संशोधन ये बताता है कि भारत के राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह को मानने के लिए बाध्य हैं? और ये फ्रेंड्स ये जो रूल है ना ये बताया गया है बनाया गया है through forty fourth constitutional amendment 1978। अगला देखिए, by which amendment article 15, 19, 31, 85, 87, 174, 176, 372, 376 were amended and nine schedule was included. तो ये सारे आर्टिकल्स और नाइन्थ शेड्यूल इसको अमेंड किया गया है फ्रेंड्स फर्स्ट अमेंडमेंट 1951 से। आपका अगला क्वेश्चन रहेगा, आपको बताना है कौन सा अमेंडमेंट है जो आर्टिकल 371 ए है इसको ऐड करने के लिए किया गया था, in which some special provision were given for administration of Nagaland. तो इनमें नागालैंड के एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड कुछ प्रोविज़न दिए गए हैं और ये अमेंडमेंट है फ्रेंड्स इनमें से थर्टीन्थ अमेंडमेंट 1962। चलिए अगला question, in which constitutional amendment provision for legislative assembly were made in union territory Himachal Pradesh, Goa, Daman Diu, Pondicherry, Tripura and Manipur. Right answer fourteenth amendment 1962। अगला, the purpose of which constitutional amendment was to provide power to parliament for reorganisation of union territory of Punjab and Himachal Pradesh. तो किस संविधान संशोधन का उद्देश्य पंजाब और हिमाचल प्रदेश संघ राज्यों क्षेत्रों में पुनर्गठन के लिए संसद को शक्ति प्रदान करना होता है? इसका राइट आंसर है friends eighty eighteenth constitutional amendment 1966। अगला, in which constitutional amendment five states of north east region Assam, Nagaland, Meghalaya, Manipur, Tripura and two union territory Mizoram, Arunachal were formed. तो फ्रेंड्स इन सबको फॉर्म किया गया है थ्रू ट्वेंटी सेवेंथ अमेंडमेंट 1971। चलिए अगला question, in which amendment the subject of education, weight and measures, protection of forest and wild life and birds were removed from state list and placed in the concurrent list. तो देखिए ये सारे जो आप सब्जेक्ट्स यहाँ पे देख रहे हैं ये सब स्टेट लिस्ट में हुआ करते थे, इसको कॉन्करेंट लिस्ट में ऐड किया गया है, राइट। तो ये जो है ये किया गया है थ्रू फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रहेगा by which constitutional amendment no person will be deprived of his property without authority of law. तो ये प्रोविज़न फ्रेंड्स किया गया है through forty fourth amendment 1978। Friends आपका अगला क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे, by which constitutional amendment by amending articles 102 and 191 the provision related to anti defection in the constitution have been placed under tenth schedule. तो फ्रेंड्स देखिए कि संविधान संशोधन द्वारा यहाँ पे आर्टिकल जो 102 है और 191 है इसमें संशोधन कर संविधान में दल बदल विरोधी संबंधी प्रावधानों को दसवीं अनुसूची के अंदर रखा गया है। इसको रखा गया है फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1985 से। चलिए आगे बढ़ेंगे, by which amendment reservation have been made for scheduled tribe in legislative assembly of Meghalaya, Mizoram, Nagaland and Arunachal Pradesh. तो देखिए किस संविधान संशोधन द्वारा मेघालय, मिजोरम, नागालैंड तथा अरुणाचल प्रदेश की विधानसभाओं में जनजातियों के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई है। तो फ्रेंड्स ये जो प्रोविजन है ना ये किया गया है फिफ्टी सेवेंथ अमेंडमेंट 1987 से।
आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट देखिए, in which constitutional amendment provision has been made for formation of 70 member assembly and 7 member cabinet for Delhi. Right answer sixty ninth amendment. तो जो सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट है ना, आपको याद रखना है ये दिल्ली से रिलेटेड है। अगर ऑप्शन में डिफरेंट है और दिल्ली यहाँ पे आपको दिया गया है तो मतलब दिल्ली से रिलेटेड जो अमेंडमेंट है ये सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट है। अगला रहेगा, in which constitutional amendment provision has been made to include member of legislative assembly of union territory of Delhi and Pondicherry in the electoral college of president. तो यहाँ पे किस संविधान संशोधन में दिल्ली तथा पौंडीचेरी संघ राज्य क्षेत्र में विधानसभाओं के सदस्यों को राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल करने की व्यवस्था दी गई है? फ्रेंड्स ये दिया गया है सेवेंटीथ अमेंडमेंट 1992 में। आगे बढ़ेंगे, in which amendment has constitutional status has been given to local self government institution of urban areas? Right answer seventy fourth amendment. तो यहाँ पर देखिए सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट में लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के पावर की बात की गई है और सेवेंटी थर्ड में क्या बात की गई थी अमेंडमेंट में, पंचायती राज से रिलेटेड थी, राइट। तो कुछ कुछ ऐसे आपको याद रखने हैं फ्रेंड्स जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सिक्सटी नाइन जो दिल्ली से रिलेटेड प्रोविज़न है वो सिक्सटी नाइन्थ में आते हैं, सेवेंटी थर्ड जो है पंचायती राज से आता है। यूनियन टेरिटरी के जो मेजर पोर्शंस हैं वो आर्टिक मतलब अमेंडमेंट फर्स्ट में बात की गई है। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे जो प्रेम्बल में कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ वर्ड्स ऐड किए गए हैं वो अमेंडमेंट आपको याद रखना है। लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जो अभी हम पढ़ रहे हैं इसका अमेंडमेंट, तो ये सारे कुछ काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो एग्जाम में रिपीटेडली पूछे जाते हैं। ओके, तो आप ये सारे क्वेश्चंस को थोड़ा याद रखें। अगला question, by which constitutional amendment provision has been made for formation of tribunal in state to resolve the dispute between tenants and landlord. तो यहाँ पे ट्रिब्यूनल्स जो हैं उसका फॉर्मेशन स्टेट में होना चाहिए, ये बताया गया है फ्रेंड्स सेवेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट 1994 में। आगे बढ़ते हैं, next question, by which amendment of Indian constitution has the president been given to right to send back any matter for reconsideration by council of minister? Correct answer हो जाएगा फोर्टी फोर्थ। अगला, in which constitutional amendment act providing 69% reservation to backward class in government job passed by Tamil Nadu government has been added in the ninth schedule. तो किस संविधान संशोधन में तमिलनाडु सरकार द्वारा पारित पिछड़े वर्ग को सरकारी नौकरियों में 69% आरक्षण वाले अधिनियम को नौवीं सूची में जोड़ा गया है? ये जोड़ा गया है फ्रेंड्स सेवेंटी सिक्स अमेंडमेंट 1994 से। नेक्स्ट रहेगा, by which constitutional amendment reservation facility for promotion of schedule caste tribes was provided even after November 1997? Right answer seventy seventh amendment 1995। आगे बढ़ेंगे, next question, by which constitutional amendment 27 land reform laws passed by 7 state have been included in ninth schedule. तो जो लैंड रिफॉर्म लॉज हैं इसको इंक्लूड किया गया नाइन्थ शेड्यूल में और ये किया गया through seventy seven, seventy eighth amendment 1995।
फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन रहेगा, by which constitutional amendment state will get 26% share of some amount received from direct central taxes. तो स्टेट को रिसीव होता है यहाँ पे 26% ऑफ डायरेक्ट सेंट्रल टैक्सेस और ये प्रोविज़न एटीथ Constitutional Amendment से किया गया है। अगला क्वेश्चन रहता है, in which constitutional amendment the outstanding vacancy reserved for scheduled caste tribes have been excluded from 50% limit of reservation. Right answer eighty first constitutional amendment 2000। Next, in which constitutional amendment there is provision for relaxation in minimum marks for candidates for scheduled caste and tribe in vacant seat reserved for state in the government jobs? Right answer हो जाएगा 82nd Constitutional Amendment 2000। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, in which constitutional amendment the need to make any kind of reservation for scheduled caste in panchayat of Arunachal Pradesh has been prohibited. Right answer 83rd Constitutional Amendment 2000। आगे बढ़ेंगे, by which amendment article 82 was amended and delimitation of constituencies was based on 2001 census. Correct answer हो जाएगा option number A, eighty seventh amendment 2003। Friends, आपका अगला क्वेश्चन है, by which amendment provision has been made to control defection and number of minister. तो किस संविधान संशोधन द्वारा दल बदल एवं मंत्रियां, मंत्रियों की जो संख्या है पर नियंत्रण की व्यवस्था की गई है? ये किया गया है नाइन्टी फर्स्ट Constitutional Amendment 2003 से। देखिए friends, the ninety first Constitutional Amendment 2003 states that the total number of ministers including prime minister in council of minister shall not exceed 15% of total strength of the Lok Sabha. तो ये हमने ऑलरेडी थोड़ी देर पहले वीडियो में डिस्कस किया हुआ है। आपका अगला question, by which constitutional amendment provision has been made to provide reservation for S C, S T and socially and educationally backward classes in private educational institution. तो ये अमेंडमेंट जो है ना फ्रेंड्स, ये है नाइन्टी थर्ड अमेंडमेंट 2005। आपका अगला question, by which constitutional amendment has legally mandatory appointment of tribal affairs minister in Bihar cabinet has been abolished? Correct answer ninety fourth amendment 2006। अगला question, by which constitutional amendment has been appointment of tribal affairs minister in the cabinet been mandatory in the state of Chhattisgarh and Jharkhand? तो देखिए यहाँ पे छत्तीसगढ़ और झारखंड की बात की है, तो ये जो है प्रोविज़न ये अमेंड किया गया है नाइन्टी फोर्थ अमेंडमेंट 2006 से। अगला question, by which constitutional amendment was the national judicial appointment commission formed but it was cancelled by Supreme Court? तो ये option number C right answer हो जाएगा, नाइन्टी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट 2014। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका, by which amendment arrangement have been made to transfer integrated goods and service in country and to reduce the burden of various taxes? Correct answer, तो हमने gst की बात की थी, ये gst की जो प्रोविज़न है ये 101st अमेंडमेंट एक्ट 2016 में दी गई है। Friends very important question gst वाला भी, इसको आप डबल स्टार कर लीजिए।
अगला, under which of the following Indian constitutional amendment act act article 21 A was inserted? Right answer हो जाएगा एट्टी सिक्स अमेंडमेंट 2002। अगला, some subjects were transferred from state list to concurrent list by forty second constitutional amendment act, which of the following is not one of them? तो ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, फॉरेस्ट एंड लोकल गवर्नमेंट, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए local government it is still in the state subject and has not been transferred from state list to concurrent list. तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं एजुकेशन, फॉरेस्ट हो गया, वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन हो गया, बर्ड कंजर्वेशन, इन सबको कॉन्करेंट लिस्ट में ऐड किया गया है। बट जो लोकल गवर्नमेंट है ना, ये स्टेट लिस्ट में ही आता है अभी भी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है ये राइट हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन रहता है यहाँ पे, तो उससे पहले देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। The forty second constitutional amendment act transferred 5 subjects from state list to concurrent list which are as follows. तो कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं जिनको कॉन्करेंट लिस्ट में ऐड किया गया है उनको देख लेते हैं। Education, forest, weights and measure, wild life and bird conservation, administration of justice, constitution and organisation of all courts except the supreme court and high court. तो ये सारे प्रोविज़न पहले स्टेट लिस्ट में हुआ करते थे, इनको कॉन्करेंट लिस्ट में ऐड किया गया है। आपका अगला question, by which amendment of Indian constitution reservation of S C S Ts in Lok Sabha and state legislative assembly was extended for 10 year and the reservation of Anglo Indian community was removed? तो ये अमेंड किया गया है फ्रेंड्स, इनमें से राइट आंसर हो जाएगा one hundred fourth amendment act 2020 से। आपका अगला question, which of the following amendment to the of the constitution of India was passed with the primary objective of constitutionally encoding the reorganisation of Indian state on the basis of language? तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, संशो-, कौन सा ऐसा संशोधन है जिसमें भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों के पुनर्गठन को संवैधानिक रूप से सांकेतिक शब्दों में बदलने का प्राथमिक उद्देश्य पारित किया गया। राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स इसका यहाँ पे option number C, seventh amendment. Very important question, star mark कर लीजिए इसको भी। अगला, which constitutional amendment act added right to form cooperative society to part 3 of Indian constitution? Correct, ninety seventh constitutional amendment act 2011। आपका अगला question, which amendment to the Indian constitution deals with extension of jurisdiction of high court to union territory? इसका राइट आंसर है सेवेंथ अमेंडमेंट 1956। अगले क्वेश्चन को देखिए, which of the following amendment act made it mandatory for president to give his assent to the constitutional amendment bill? तो इनमें से कौन से संविधान संशोधन अधिनियम ने राष्ट्रपति के लिए संवैधानिक संशोधन विधेयक पर अपनी सहमति देना अनिवार्य कर दिया है? इसका राइट आंसर है ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1971। अगले क्वेश्चन को देखिए, which amendment to the constitution of India declare that parliament has power to abridge और take away any fundamental right under article 368 and that such act shall not be a law within the meaning of article 13? तो भारत के संविधान के किस संशोधन ने घोषित किया कि संसद के जो अनुच्छेद 368 है इसके तहत किसी भी मौलिक अधिकार को कम करने या छीनने की जो शक्ति है और ऐसा अधिनियम अनुच्छेद 13 के अर्थ के तहत एक कानून नहीं होगा।
इसका राइट आंसर है option number D, twenty fourth constitutional amendment 1971। अगले क्वेश्चन को देखिए, seventy fourth amendment act 1992 added which of the following parts to the constitution? तो यहाँ पे नाइन ए को ऐड किया गया था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, which of the following amendment of Indian constitution deals with reservation of S C S Ts and Anglo Indians in the Lok Sabha and state assembly? Right answer हो जाएगा सेवेंटी नाइन्थ अमेंडमेंट 1999। अगला question, by which amendment the same person can be appointed as governor of one or more state और lieutenant governor of union territory? Correct answer option number D, seventh amendment 1956। अगला question friends, under the seventy third constitutional amendment act what is the minimum age required to contest election in Panchayati Raj institution? तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में इलेक्शन के लिए कंटेस्ट करने के लिए मिनिमम एज जो होती है ये होती है 21 ईयर्स। अगला, by which of the following amendment did president provide official Hindi version of constitution to the people of India? Right answer fifty eighth amendment 1987। अगला, which amendment is related to E W S reservation? तो यहाँ पे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है उससे जो अमेंडमेंट रिलेटेड है फ्रेंड्स ये है one hundred third amendment 2019। अगला रहेगा, which amendment to the constitution led to establishment of national judicial appointments commission in India? Correct answer ninety ninth amendment 2014। आगे देखिए, what is the ninety first constitutional amendment related to? तो नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट जो है ये रिलेटेड है ceiling of the size of council of minister. Friends आपका नेक्स्ट क्वेश्चन और last question, by which constitutional amendment was part nine B titled cooperative society inserted in the Indian constitution? तो कोऑपरेटिव सोसाइटी यानी कि ये जो है पार्ट नाइन बी में दिया गया है और इसको हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया है थ्रू नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट 2011। फ्रेंड्स ये हो गए आपके सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यहाँ पे हमने 100 प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे डिस्कस कर लिए रिलेटेड टू अमेंडमेंट। हर एक क्वेश्चन मैक्सिमम हमने कवर किया है जो भी एग्जाम में आ सकता है। अब आता है आप टेस्ट क्वेश्चन आपका। देखिए पहला क्वेश्चन है, in which constitutional amendment Panchayati Raj system has been given constitutional status? ये आप हमें बताएं कमेंट करके। आपका अगला question, from which year did right to education proposed by constitutional amendment came into force? तो यहाँ पे संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावित शिक्षा का अधिकार किस वर्ष से लागू हुआ है, ये आपका टेस्ट क्वेश्चन है। तो ये दोनों टेस्ट क्वेश्चन हो गए फ्रेंड्स, जिसका आंसर आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ में मैंने आपको पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में ऑलरेडी बताया है, ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर आपको Ravi Sir की जीके एंड Current Affairs की पीडीएफ हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएंगी। तो फ्रेंड्स आप इस वेबसाइट से जाके उनको बाय कर सकते हैं। आपके लिए रिसेंटली यहाँ पे लॉन्च किया गया है लास्ट फोर मंथ का Current Affairs. साथ में आपको यहाँ पे अप्रैल का मंथली Current Affairs भी मिल जाएगा और 2023 का जो ईयरली Current Affairs का पीडीएफ है ये भी आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल किया गया है। ऑल राइट फ्रेंड्स, तो ये था हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you and have a nice day.